So hello guys, welcome to Traidev back. So friends, सबसे पहले एक प्रीव्यू देखते हैं कि आज हम क्या करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा कि हमने QR कोड स्कैन किया, बार कोड स्कैन किया, वो भी बहुत ही ईजी वे में, वो, वो भी बहुत ही अच्छे यूआई के साथ। तो चलिए इसको बनाते हैं। और फ्रेंड्स, इसको शुरू करने से पहले, सबसे पहले अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए एंड प्लस बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। ओके, एंड अगर आप एंड्रॉयड डेवलपर बनना चाहते हैं या एंड्रॉयड में आप वर्क कर रहे हैं तो आप ये एंड्रॉयड डेवलपमेंट स्टूडियो tutorials की प्लेलिस्ट ज़रूर एक्सेस कीजिएगा। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका, जहां पे आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी और आपको हेल्प मिलेगी आपके वर्किंग में। ओके, तो चलिए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है एक Code Scanner की डिपेंडेंसी पे, जो मैं आपको गूगल आई मीन डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जिसका यही डिपेंडेंसी है जब हम इसको यूज़ करने वाले हैं, Code Scanner. ओके, एंड ये देखिए इसका सपोर्ट भी है, Q R code, data matrix, maxi code, P D F four one seven. So इसको आप कॉपी कीजिए यहाँ से, इम्प्लीमेंट डिपेंडेंसी, इस डिपेंडेंसी को कॉपी करना है आपको। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट बना रखा है, तो चलिए चलते हैं, यहाँ पेस्ट करते हैं अपने बिल्ड डॉट ग्रेडल में, और मैं इसको सिंक करता हूँ। सो ये सिंक हो रहा है एंड सिंक हो गया, नेट काफ़ी तेज चल रहा है आज। ओके, सो देन अब इसके बाद आपको यहाँ पे इसका यूआई बनाना। मैंने एक रिलेटिव व्यू लिया है यहाँ पे, RelativeLayout. ओके, सो अब चलते हैं, इसको बनाते हैं यहाँ पे। सो यहाँ पे आपको टाइप करना है Code Scanner. ओके, एंड इसकी विड्थ आपको देनी है मैच पेरेंट, हाइट आप दे सकते हैं, यहाँ पे मैं इसको फोर हंड्रेड डी पी दूंगा। ओके, तो देखिए यहाँ पे कितना प्यारा ये यूआई आपको देख सकते हैं हम साइड में। ओके, देन आपको इसकी आईडी पास करनी है। ओके, मैं इसकी आईडी दे दूंगा कोड, ओके, बिकॉज ये स्कैनर व्यू है। उसके बाद आपको कुछ सेटिंग्स करनी है इसके अंदर। ओके, जैसे हमने इसमें कुछ सेटिंग्स करी है, मैं इसको साइड कर देता हूँ थोड़ा सा एंड इसको यहाँ ले लेता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले आपको फ्लैश बटन विजिबल करना है ट्रू। अगर आप इसको फॉल्स कर देंगे तो ये फॉल्स हो जाएगा। ओके, तो हमें ट्रू करना है बिकॉज नाइट मोड में कोई आदमी कोई भी पर्सन चाहे तो स्कैन कर सकता है। फ्लैश बटन का कलर हमको यहाँ पे चेंज करना है, व्हाइट है, आप चाहें तो येलो दे सकते हैं, रेड दे सकते हैं। फोकस बटन विजिबल, जैसे कि आप देख सकते हैं ये कोने में फोकस बटन दिख रहा है कि अगर आपका स्कैन नहीं हो रहा है कोड या फिर आपका ब्लर आ रहा है कोड, तो आप यहाँ पे क्लिक करके स्कैन कर सकते हैं। ओके, देन उसके बाद यहाँ पे मास्क कलर, जो आपको मास्क कलर देना है, जो बैकग्राउंड में कलर आ रहा है आप उसको ट्रांसपेरेंट भी दे सकते हैं। और ऑटो फोकस बटन कलर आपका व्हाइट होगा, ये जो फोकस का बॉर्डर आ रहा है ये व्हाइट होगा। आप इसको चाहे तो कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से। ओके, देन आपको यहाँ पे जो व्हाइट बैकग्राउंड बच रहा है, यहाँ पे हम एक टेक्स्ट व्यू पेस्ट करेंगे, अपना टेक्स्ट व्यू बनाए। यहाँ पे मैं सिंपल टेक्स्ट व्यू पेस्ट करता हूँ क्योंकि अब फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल है, आप आराम से इसको लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको वीडियो को पॉज करके भी इसको नोट कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैंने एक आईडी पास करी है, टेक्स्ट कोड, टेक्स्ट स्टाइल दिया बोल्ड, साइज दिया है ट्वेंटी डी पी, और इसको मैंने ब्लो कर दिया इस लेआउट के, जिससे किसी भी मोबाइल के अंदर, किसी भी टैबलेट के अंदर ऑटोमेटिक अप एंड डाउन ही रहे। Okay, and centre horizontal true कर दिया है RelativeLayout की वजह से, और इसका मैंने बेसिक टेक्स्ट दे दिया है बिफोर समथिंग।
या फिर आप इसको दे सकते हैं स्कैन समथिंग। ओके, एंड यहाँ पे आप टेक्स्ट कलर दे देंगे यहाँ पे जो भी है इसका। ओके, तो चलिए अब इसका कोड करते हैं। यहाँ हमारा यूआई तैयार हो गया, अब इसका कोड करना है। सो, यहाँ पे आपको मैं इसको बंद कर देता हूँ पहले। सो, यहाँ पे आपको कुछ वेरिएबल डिफाइन करने हैं, व्यूज डिफाइन करने हैं। प्राइवेट Code Scanner, सबसे पहले आपको Code Scanner का ऑब्जेक्ट डिफाइन करना है। Then text view, code data, code data आप देख सकते हैं कि कोड का डेटा क्या आ रहा है। एंड देन आपका स्कैनर, Code Scanner व्यू, जिसे हम दे सकते हैं स्कैनर व्यू। ओके, तो चलिए इसको फाइंड बाय व्यू आईडी कर लेते हैं। ओके, ये मैंने कोड डेटा को टेक्स्ट कोड से कर दिया, स्कैनर व्यू को स्कैनर व्यू से कर दिया। अब आपके बाद यहाँ पे जैसे कि हम हर वीडियो में करते हैं, हमें एक फंक्शन बनाना है अपने Code Scanner के लिए, which is run code scanner. Okay, तो चलिए इसको क्रिएट कर लेते हैं। मैं इस पर क्लिक करूंगा ऑल्ट एंटर, क्रिएट मेथड, और ये देखिए आपका प्राइवेट, या आप इसको पब्लिक भी दे सकते हैं, पब्लिक मेथड आपका क्रिएट हो गया। अब उसके बाद आपको यहाँ पे जो हमने ये Code Scanner बनाया था ग्लोबली, इसको एक्सेस करना है और equal to new code scanner, यहाँ आपको दिस पास करना है। देन आपको यहाँ पे पास करना है आपका स्कैनर व्यू, जिसमें ये ऑटोमेटिक असाइन होगा। ओके, अब उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग्स करनी है इसकी। Code scanner dot set auto focus enabled true, okay, code set format, इसको आप कर दीजिए ऑल, बिकॉज अगर इसे आप ऑल फॉर्मेट नहीं करेंगे तो ये आपका बार कोड स्कैन नहीं करेगा, ओनली QR code scan करेगा। एंड देन आपको एक चीज और यहाँ पे सेट करनी है, code scanner set scan mode, इसको आप करिए कंटिन्यूस। जैसे कि आपने देखा होगा पेटीएम या फोनपे के अंदर, वहां पे आपका कंटिन्यूस स्कैन करता रहता है, कहीं भी ब्लर नहीं होता या कहीं भी अटकता नहीं है। ओके, एंड देन इसके बाद हमें को इनिशियलाइज करना है इसको इसके मेन फंक्शन से। So code scanner dot set dead, set decode call back, new decode call back. Okay, so friends इस डीकोड कॉल बैक से आपको यहाँ पे रिजल्ट मिल जाएगा, जो भी आपके QR कोड के अंदर टेक्स्ट, यूआरएल या फ़ोन नंबर या मोबाइल नंबर या कोई भी कंटेंट होगा, मैं अभी टेक्स्ट कहूँगा ऐसा या स्ट्रिंग बोलूँगा, स्ट्रिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पे करना है run on UI thread, new on. Okay friends, यहाँ पे हमने रनेबल इसलिए लिया है जिससे हमको कोड कंटिन्यूस स्कैन होता रहे और हमें मिलता रहे। ओके, वरना डेटा चेंज नहीं होगा आपका, आपको दोबारा से ही स्कैनर पे क्लिक करना पड़ेगा या ऐप को रीस्टार्ट करना पड़ेगा। ओके, सो अब यहाँ पे हम string data equal to result dot get text, ये हमारे टेक्स्ट में मिल जाएगा और ऑटोमेटिक ये स्ट्रिंग ही होता है, तो आपको इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। ओके, एंड देन आपको सिंपल आपके जो स्कैनर व्यू का कोड आपने यहाँ पे लिया था टेक्स्ट व्यू कोड डेटा, इसको आपको यूज करना है, इसलिए हमने इसको ग्लोबली बनाया था डॉट सेट टेक्स्ट, और यहाँ पे आपको डालना है डेटा।
सो फ्रेंड्स हमारा काम खत्म हो गया एंड देन अब आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन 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 आपको सबसे पहले जो हम भूल चुके हैं, यहाँ पे आपको परमिशन देनी है कैमरे की, जिसको यूजर कैमरा एक्सेस करे। अब परमिशन दी है सो ऑब्वियस आपको आपके ऐप के अंदर परमिशन को मांगना भी पड़ेगा कि हाँ परमिशन आप दो इस ऐप को, बिकॉज आपको रन टाइम पे परमिशन आपके ऐप से लेनी पड़ेगी। ओके, तो चलिए परमिशन का हम कोड बनाते हैं सबसे पहले। सो गाइज ये है हैश परमिशन नाम से कोड है। मैं आपको इस स्निपेट आपकी ऑब्वियसली पूरा कोड का मैं आपको फाइल आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दूंगा या Github पे अपलोड कर दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सो, या फिर आप ये वीडियो देख के भी इस कोड को बना सकते हैं पॉज करके। सो हैश परमिशन यहाँ से मैंने एक फंक्शन बनाया है, स्टैटिक फंक्शन बनाया है, जिसके अंदर मैं कॉन्टेक्स्ट पास कर रहा हूँ और प्लस परमिशंस का एरे पास कर रहा हूँ। ओके, सो यहाँ से आप context equal to null, not equal to null check कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप फॉर लूप चला के परमिशन देख सकते हैं कि यूजर को किस किस परमिशन पे अलाउ करना है। यहाँ पे हम डायरेक्ट कैमरे की परमिशन ओके कर सकते थे, बट अगर हमें कैमरे के साथ साथ और भी कोई परमिशन डिफाइन करनी है तो हम इस फंक्शन के थ्रू कर सकते हैं। ओके, तो चलिए इसको कॉल करते हैं। तो लाइक सबसे पहले आपको यहाँ पे मैं इसको प्लस करता हूँ, थोड़ा सा जूम करता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपको परमिशन ऑल अलाउ या डिसअलाउ करना है यहाँ पे। ओके, एंड देन यहाँ पे आपको स्ट्रिंग परमिशन पास करनी है। तो मैंने यहाँ पे ओनली कैमरा दिया है, आप कॉमा लगा के कोई भी परमिशन चाहें तो राइट, एक्सटर्नल स्टोरेज या जो भी आपको स्टोरेज वगैरह के लिए परमिशन चाहिए हो तो यहाँ पे आप ले सकते हैं। जैसे कि स्टोरेज सर्विसेज, कोई भी परमिशन आप ले सकते हैं। मैंने कैमरे की ओनली डिफाइन की है एंड देन मैंने ये कोड रन किया है जिससे यूजर बिना कैमरे की परमिशन डिफाइन करे कोड स्कैन नहीं कर सके। ओके, सो हैश परमिशन, यहाँ पे मैंने फंक्शन लगाया एंड यहाँ पे मैंने इसको अब if not equal to true, जैसे देखिए हमारे यहाँ पे ट्रू रिटर्न कर रहा है कि अगर हमारी परमिशन डिफाइंड है already, if activity dot check permission context permission not equal to permission granted तो फॉल्स रिटर्न करेगा, नहीं तो ट्रू रिटर्न करेगा। ओके, सो अगर ये ट्रू रिटर्न करता है तो हमारा रन Code Scanner चल जाएगा और नहीं तो हमें परमिशन ओके करनी पड़ेगी। ओके फ्रेंड्स, सो आप इसको रन कीजिए एंड डेफिनेटली ये कोड रन करेगा। मैं आपको रन करके दिखाता हूँ। इसके अंदर मैं अपने मोबाइल का व्यू आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। ओके, कि रन करने के बाद जैसे मैंने इसको रन कर दिया रियलमी में अपने, तो यहाँ पे ये रन हो जाएगा। सो ये रन हो गया, स्कैन समथिंग लिखा हुआ आ रहा है। अब मैं आपको ये दिखा नहीं सकता एक्चुअली। ओके, सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए प्लीज़ अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, बिकॉज नेक्स्ट वीडियो का update without bell icon press नहीं आएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको कोई भी फ्रीलांसिंग का वर्क हो, लाइक अगर आपको कोई भी वेब ऐप कुछ भी बनवाना हो तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं आपको उसमें ज़रूर हेल्प करूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।